दोस्तों, competition academy के यूट्यूब पोर्टल पे आपका स्वागत है। जैसा कि आपको पता है कि इस समय अन्य विधा पर आधारित पेड बैच चल रहा है यूपी हायर के लिए, यूजीसी नेट के लिए। तो आज जो लेक्चर लोगों, आज जो पीडीएफ लोगों को दिया गया, वह पीडीएफ दो रचनाओं पर दिया गया। एक तो यूपी हायर के जो पाठ्यक्रम में है अपनी खबर वह दिया गया, और दूसरा जो यूजीसी नेट के पाठ्यक्रम में है प्रेमचंद घर में शिवरानी देवी का, प्रेमचंद घर में, प्रेमचंद घर में शिवरानी देवी की जो रचना है तो वह दिया गया, जिनमें से आज एक लेक्चर अपनी खबर ये पब्लिश्ड है, सभी लोगों के लिए है। अगर आप भी यूपी हायर की तैयारी कर रहे हैं तो ज़रूर इस लेक्चर को अंत तक देखें। एक एक पॉइंट इसमें बताया गया है और थोड़ी सी भूल कहीं आप कर देते हैं जिससे एक दो प्रश्न से नहीं हो पाता है, तो इसलिए गहन अध्ययन की ज़रूरत है। जैसे उदाहरण के रूप में मैं आपको बताऊं, महावीर प्रसाद द्विवेदी का है कि साहित्य समाज का दर्पण है, है ना। अब अगर आ गया कि समाज साहित्य, समाज साहित्य का दर्पण है, कथन किसका है, किसने कहा है, अब आप जल्दबाजी में महावीर प्रसाद द्विवेदी लगा देंगे, लेकिन गलत है, मृदुला गर्ग ने कहा है। महावीर प्रसाद द्विवेदी ने कहा साहित्य समाज का दर्पण है, मृदुला गर्ग ने कहा समाज साहित्य का दर्पण है। और वहीं पाण्डेय बेचन शर्मा उग्र ने कहा कि दर्पण वर्पण कुछ नहीं होता है, दर्पण कुछ नहीं है। उन्होंने कहा हिंदी समा-, साहित्य समाज का संकर्षण है। तो इस तरीके से ये दो तीन जो एक, एक ही तरीके की शब्दावलियां होती हैं, वहां पर लोग जल्दबाजी में गलत कर बैठते हैं। तो इसीलिए मैं कहता हूं कि गहन अध्ययन करिए, एक एक चीज़ें बताई जाती हैं, समझाई जाती हैं, वहां आप उस पर ध्यान दें। तो सबसे पहले हम लोग पाण्डेय बेचन शर्मा उग्र की बात करेंगे, उनकी रचनाओं के बारे में थोड़ा देखेंगे और फिर जो पाठ्यक्रम में लगा हुआ है अपनी खबर उसकी बात करेंगे। ऐसा नहीं है कि सिर्फ अपनी खबर आप पढ़ लें और अपनी खबर आपके पाठ्यक्रम में लगा है और आप पढ़ लें कि ठीक है इसका प्रकाशन 1960 में हुआ, इसमें उनके आरंभिक 20 वर्षों की कथा है, जिस वर्ष वो जिस वर्ष वो लिख रहे थे उस समय उनकी आयु 60 वर्ष की थी, उन्होंने अपने माता का नाम जयकली बताया है, इसमें असंबल गान है, असंबल गान है। अब असंबल गान में कौन-कौन से परि-, शीर्षक हैं, तो उपदेशक शीर्षक है, राही शीर्षक है और परिचय शीर्षक है।
अध्याय कौन कौन से हैं ये आपने पढ़ लिया, इसमें कितने गुरुओं की बात की गई है ये पढ़ लिया, तो इतने से काम नहीं चलेगा, पूरा आपको डिटेल लेकर चलना पड़ेगा। पहली बार जब सिलेबस चेंज हुआ था तो साधारण अध्याय पूछ लिए गए थे, लेकिन अब केवल अध्याय ही नहीं पूछे जाएंगे बल्कि उसके अंदर की भी चीज़ें पूछी जाएंगी, है ना। तो चलिए एक एक का डिटेल हम लोग देखते चलते हैं। पांडे बेचन शर्मा उग्र का जन्म 1920 में चुनार में हुआ, देहांत उन्नीस सौ सड़सठ में दिल्ली में हुआ। तो यहाँ पर इनका जन्म, सॉरी 1900 है, 1920 हो गया है, सही कर लीजिएगा, 1900 में हुआ और देहांत उन्नीस सौ सड़सठ में हुआ। पांडे बेचन शर्मा उग्र के पिता का नाम वैद्यनाथ पंडित था। बेचन शर्मा उग्र का अधिकांश लेखन उल्टी गंगा बहाने में बेमिसाल था। वह सामुद्रिक दृष्टि के लेखक थे। पांडे बेचन शर्मा उग्र ने कहा कि साहित्य समाज का संकर्षण है, जबकि मृदुला गर्ग ने कहा कि समाज साहित्य का दर्पण है। महावीर प्रसाद द्विवेदी ने कहा, देखिए मैं लिख दे रहा हूं, अगर लिखना चाहें तो आप लिख लें, समाज साहित्य का दर्पण है, साहित्य का दर्पण है मृदुला गर्ग, जबकि साहित्य साहित्य समाज का दर्पण है, साहित्य समाज का दर्पण है महावीर प्रसाद। इसमें समाज पहले, इसमें साहित्य पहले, ध्यान रखिएगा। जबकि पांडे बेचन शर्मा उग्र ने कहा साहित्य समाज का संकर्षण है। संकर्षण शब्द कृषि से संबंधित है। पांडे बेचन शर्मा उग्र का पहला कहानी कहानी संग्रह चॉकलेट है, जिसमें आठ कहानियां संकलित हैं। चॉकलेट कहानी संग्रह की सभी कहानियां मतवाला पत्रिका में प्रकाशित होती थीं। पांडे बेचन शर्मा उग्र के साहित्य को समकालीन आलोचकों ने घासलेटी साहित्य तक कहा। मतवाला के संपादक मंडल में उस समय महादेव प्रसाद सेठ थे, मुंशी नौजादिक लाल थे, रामजी लाल सुमन थे, पांडे बेचन शर्मा उग्र थे, शिवपूजन सहाय थे। तो ये उस समय के संपादक मंडल में थे। जब 11 अगस्त 1919 को स्वदेश पत्रिका में आह्वान कविता प्रकाशित हुई तो इसी के साथ बेचन शर्मा ने उग्र नाम धारण किया। वैसे इनकी जो पहली कहानी थी, पांडे बेचन शर्मा उग्र की जो पहली कहानी थी, पहली कहानी गांधी आश्रम, पहली कहानी गांधी आश्रम, पहली कहानी गांधी आश्रम शशि मोहन शर्मा के नाम से प्रकाशित हुई थी। शशि मोहन शर्मा के नाम से प्रकाशित हुई थी इनकी पहली कहानी। पांडे बेचन शर्मा 1926-27 में जेल में रहे तो उन्होंने जेल में क्या है शीर्षक कविता लिखा। जेल में क्या है शीर्षक कविता लिखा, जो उन्होंने अपनी खबर आत्मकथा में उल्लिखित किया है। अब यहाँ पर आपसे यह प्रश्न है कि पांडे बेचन शर्मा उग्र ने जेल में क्या है शीर्षक जो कविता लिखा वह अपनी खबर आत्मकथा के किस अध्याय में है? बताइए, कितने लोग बताएँगे किस अध्याय में है? बताएँगे? नहीं पता है तो ध्यान रखिए, जीवन संक्षेप, जीवन संक्षेप। बैरक है, बर्थ बेल बेल बेड़ियां हैं, बावले हैं, ब्यूटीफुल बाल्टी की दाल बे, बेमसाला है, चट्टा है, चटाई, चारू चीलर है चारों ओर, और तौक तसली है, तसला है और ताला है। जाहिर जहान जमा मार जमादार भी हैं, कच्ची कच्ची रोटी सड़े साग का निवाला है, साला कैदियों की काला कंबल दुसाला यहाँ उग्र ने वहीं पे फिलहाल डेरा डाला है। तो ये जेल में, जेल में क्या है शीर्षक कविता उन्होंने लिखा है। पांडे बेचन शर्मा उग्र के जो उपन्यास हैं वो चंद हसीनों के खतूत खूब परीक्षाओं में पूछे गए हैं। इनके जो उपन्यास हैं आप देखेंगे लगातार परीक्षाओं में पूछे जाते हैं। ये पीडीएफ भी आप सभी लोगों के पास ही है। चंद हसीनों के खतूत उपन्यास, दिल्ली का दलाल, बुधवा की बेटी, शराबी, घंटा, सरकार तुम्हारी आंखों में, कड़ी में कोयला, जी जी जी, फागुन के दिन चार, जुहू, तो ये इनके उपन्यास हैं। बेचन शर्मा उग्र के जो नाटक हैं, महात्मा ईसा नाटक, चुंबन नाटक, गंगा का बेटा नाटक, अन्नदाता माधव महाराज महान नाटक, आवास नाटक, इनका एक कविता संग्रह भी है ध्रुवचरित। पांडे बेचन शर्मा उग्र ने तुलसीदास आदि अनेक आलोचनात्मक रचनाएं भी लिखी। पांडे बेचन शर्मा उग्र के निबंध कुछ इस प्रकार हैं: उग्र को फांसी दी जाए, कुछ साहित्यिक बमगोले, क्या ये सच है, कसौटी, चॉकलेटी आंदोलन, चाबुक, तुलसीदास, धरती और धान, मुख मर्दन उर्फ चुंबन, यह कौन साहित्य है, विप्लव गान। बेचन शर्मा उग्र ने नेता का स्थान शीर्षक व्यंग भी लिखा है। इसके अलावा पांडे बेचन शर्मा उग्र की बहुत सारी कहानियां हैं, ये पीडीएफ में मैंने दे दिया है। ईश्वर द्रोही कहानी, उरूज कहानी, एक भीषण स्मृति कहानी, कर्तव्य और प्रेम कहानी। स्क्रीनशॉट ले लीजिए, कहीं पर लिखना चाहिए तो लिख लीजिएगा। साधु असाधु कहानी, क्योंकि कभी-कभी ऐसा आ जाता है मिलाने के लिए तो आपको पता नहीं होता ये कहानियाँ किसकी हैं। इसीलिए पाठ्यक्रम में जितनी भी विधाएं लगी हैं उस रचनाकार की समस्त रचनाओं की चर्चा हम लोग करते चलते हैं।
जैसे जो कहानियाँ लगी हैं तो उस कहानीकार की समस्त रचनाएँ, उपन्यास लगा है तो उस उपन्यास की समस्त रचनाएँ, या कविता लगी है तो उस कवि की समस्त रचनाएँ, है ना, या आत्मकथा है तो उस आत्मकथाकार की समस्त रचनाएँ। तो इससे जो अन्य विधा होती है या जो और विधाएँ पूछी जाती हैं वो भी आपका तैयार हो जाता है। अब बात करेंगे अपनी खबर आत्मकथा का, जो कि आपके पाठ्यक्रम में है। यह रचना मतवाला संपादक मंडल के महादेव प्रसाद सेठ को समर्पित है। बहुत ही महत्वपूर्ण तथ्य। इस रचना का प्रकाशन वर्ष 1960 ईस्वी। इस रचना में बेचन शर्मा उग्र ने अपने आरंभिक जीवन के 20 वर्षों की कथा कही है। आरंभिक जीवन के कितने वर्षों की? तो 20 वर्षों की कथा कही है। इस रचना में उन्होंने अपना जन्मस्थान सद्दूपुर चुनार और माता का नाम जयकली बताया है। इस पुस्तक के प्रारंभ में दिग्दर्शन के माध्यम से तुलसीदास को आधार बनाकर दिग्दर्शन लिखा है। यानी तुलसीदास के जो पद हैं उनके पद को आधार बनाकर लिखा, राम को याद किया। अभी क्या है दिग्दर्शन में उसकी भी चर्चा आगे करेंगे। बेचन शर्मा उग्र ने इस रचना की भूमिका में प्रवेश शीर्षक के तहत शिवपूजन सहाय ने मुझसे कहा, उग्र अब तुम अपने संस्मरण लिख डालो, इसकी भी चर्चा की है। पाण्डेय बेचन शर्मा उग्र ने अपनी खबर आत्मकथा अपने जीवन के 60 वर्ष पूरा होने पर लिख रहे थे, ये भी उन्होंने जिक्र किया है, ये भी उन्होंने जिक्र किया है, तभी इसको बताया जा रहा है। उन्होंने लिखा कि मन, मन की बेचन पांडे वल्द बैजनाथ पांडे, उम्र 60 वर्ष। तो उम्र 60 वर्ष जब लिख रहे थे तो उनकी उम्र कितनी थी? 60 वर्ष थी। बेचन शर्मा उग्र ने स्वदेश के दशहरा अंक का भी संपादन किया। इसके अलावा उन्होंने गालिब उग्र मासिक पत्रिका, संवाद, हिंदी पंच, वीणा आदि में भी समय समय पर संपादन कार्य किया। इस रचना में जो अध्याय हैं वो अध्याय कौन कौन से हैं? दिग्दर्शन है, प्रवेश है, अपनी खबर है, धरती और धान है, चुनार, नागा भागवत दास, राम मनोहर दास, भानु प्रताप तिवारी, बच्चा महाराज, पंडित जगन्नाथ पांडे, ये क्रम से मैंने दिया है। लाला भगवान दीन, बाबू राव विश्वनाथ प्राणकर, बाबू शिव प्रसाद गुप्त, कमलापति त्रिपाठी, बनारस और कोलकाता, जीवन संक्षेप, असंबल गान। तो ये सारी चीज़ें इसमें दी गई हैं, ये सारे अध्याय हैं। अब एक एक करके हम लोग देखेंगे। खैर सारे सत्रह की चर्चा तो नहीं होगी जितना दिया गया है, लेकिन हाँ जो महत्वपूर्ण है उसकी चर्चा करेंगे। जैसे दिग्दर्शन, दिग्दर्शन में उग्र जी ने किसे याद किया? राम को। वो लिखते हैं दिग्दर्शन में कि मैंने क्या-क्या नहीं किया, किस किस दर की ठोकरें नहीं खाई और किस किस के आगे अपना मस्तक नहीं झुकाया। मेरे राम आपको न पहचानने के सबब, क्या सबब? जब जन्म जन्म जग दुख दसहु दिस पायो।
कहते हैं कि आशा के जाल में फंस योर मोस्ट ओबीडियंट सर्वेंट बनकर नीचों को मैंने परम प्रसन्न प्रेम पूर्वक प्रभु प्रभु पुकारा। मैंने द्वार द्वार बार बार मुख फैलाया दीनता सुनाने, लेकिन किसी ने उसमें एक मुट्ठी धूल तक नहीं डाली। और कहते हैं कि भोजन और कपड़े के लिए पागल बना, यत्र तत्र सर्वत्र झक मारता फिरा। प्राणों से भी अधिक प्रिय आत्मसम्मान त्याग कर खलों के सामने मैंने खाली पेट खोल खोल कर दिखलाया। सच कहता हूँ, कौन सा ऐसा नीच नाच होगा जो लघु लोभ ने मुझ बेशरम को ना नचाया होगा, लेकिन आह, लालच से ललचाने के सिवाय नाथ हाय कछु नहीं लगो। तो ये उन्होंने जिक्र किया है। अब इसके बाद में जो प्रवेश वाला अध्याय है उसमें उन्होंने कहा कि कुछ महीने पहले अभी बिहार के आचार्य शिवपूजन सहाय और शिवपूजन सहाय, नलिन विलोचन शर्मा और जैनेन्द्र कुमार जी मेरे यहाँ आए थे। कौन-कौन आया था, नाम तीनों का लिखना चाहें तो लिख लें। शिवपूजन सहाय, शिवपूजन सहाय, नलिन विलोचन शर्मा, नलिन विलोचन शर्मा, तीसरा नाम लिख लीजिए जैनेन्द्र कुमार, जैनेन्द्र कुमार। तो कह रहे हैं ये आए थे, साथ में और भी दो तीन बिहार के लोग थे। तो बातों ही बातों में शिवपूजन सहाय ने मुझसे कहा, शिवपूजन सहाय ने मुझसे कहा कि उग्र अब तुम अपने संस्मरण लिख डालो, उग्र अब तुम अपने संस्मरण लिख डालो। तो ये कहा गया। मैंने कहा लिख तो डालूं, लेकिन जीवित महाशयों की बिरादरी, अंधभक्त बिरादरी का बड़ा भय है। तो ये सारी बात होती है लोगों में, वहां पर बात होती है। पाण्डेय बेचन शर्मा उग्र ने इसी प्रवेश में कहा है कि मेरा बाकायदा प्रथम पब्लिशर कौन थे, तो कहते हैं कि मेरे प्रथम पब्लिशर महादेव श्री पन्नालाल गुप्त नामक एक सज्जन थे। बनारस में नीची बाग में उनकी छोटी सी दुकान थी। पन्नालाल जी मुझे दो रुपये रोज देते थे और मैं उन्हें महात्मा ईसा नाटक लिखकर देता था। अब इसके बाद आ जाते हैं अपनी खबर अध्याय में। इसमें उन्होंने क्या कहा है, तो इसमें उन्होंने अपनी उम्र साठ वर्ष बताया है, अपने पिता का नाम बताया, इसके अलावा अपना पूरा पता विवरण दिया। उन्होंने इसमें यह बताया कि मेरे ज़्यादातर भाई बहन जन्म लेते ही मर जाते थे। उन्होंने इसमें यह भी कहा कि मेरे आरंभिक बीस वर्षों की घटनाएं इसमें हैं।
कहते हैं जब मेरा जन्म हुआ सरयू पारिय ब्राह्मण के घर में, मेरी माता का नाम जयकली था, जिसे लोग बिगाड़ कर जयकल्ली पुकारते थे। मेरे एक दर्जन भाई बहन थे, जिसमें से अधिकतर पैदा होते हुए साल दो साल होते प्रभु के प्यारे हो जाते थे, मर जाते थे। प्यारे भाइयों के नाम, मेरे पहले भाइयों के नाम कह रहे हैं कि उमाचरण, देवी चरण, श्री चरण, श्यामा चरण, रामाचरण, ये हमारे भाई थे। और कहते हैं कि जब मेरा जन्म हुआ तो जब अक्सर हमसे पहले जो जन्म लेते थे भाई वो मर जाते थे, तो महज मेरी माता ने टके, एक टके में बेच दिया और उसका भी गुड़ मंगाकर मेरी माता ने खा लिया, इसलिए मेरा नाम बेचन रखा गया, इसलिए मेरा नाम बेचन रखा रखा गया। आगे धरती और धान अध्याय है। धरती और धान अध्याय में क्या कहा गया है, यहाँ पर देखिए जो महत्वपूर्ण चीजें हैं सिर्फ उसी की चर्चा करेंगे, बस थोड़ी सी चर्चा अगर आप चाहें तो ये भी कर सकते हैं कि कहते हैं कि किशोरा अवस्था में ही पिताजी की, हम हम छोटे थे और पिताजी का देहांत हो गया। हम जब ढाई साल के थे, कहते हैं कि जब हम ढाई साल के थे तभी हमारे पिताजी का देहांत हो गया, तो हम भी बहके बहके थे और चुनार से मिर्जापुर भागकर रामलीला में राम लक्ष्मण का अभिनय हम करते थे। किसका अभिनय करते थे? रामलीला में तो राम लक्ष्मण का अभिनय करते थे। क्रोध और भविष्य के भय से कांपते हुए पिता जब मिर्जापुर पहुंचे तो क्या देखते हैं, भाई लोग जो थे वो इनका पाठ करते थे कि हमारे दोनों पुत्र राम लक्ष्मण बने रंग पर, रंगमंच पर शोभायमान है। तो इस तरीके से इन्होंने जिक्र किया है कि लक्ष्मण और जानकी का पाठ भी किया करते थे, ये सारी चीज़ें उन्होंने बताया है। आगे उन्होंने कहा है कि धरती और धान में कि उन्होंने कहा इसमें मेरे पिताजी कि जमींदार के बेटों की संपत्ति के मामलों में गवाही होती थी, लेकिन वो अपनी ईमानदारी से नहीं डिगते थे। घर घर का हाल बहुत खस्ताहाल था, फिर भी वो अपनी ईमानदारी से नहीं डिगते थे, ईमानदारी से नहीं डिगते थे। और जिक्र किया गया कि पैसा गिनते ही पैसा निकालना और उससे घर चलाना, ये सारी चीज़ें बताया गया है। यहीं पर माता जी की ये कहावत है कि पेट में पड़ा चारा तो नाचे लगा बेचारा। पाण्डेय बेचन शर्मा उग्र ने बताया कि जब मेरे पिता का देहांत हुआ तो मैं महज दो साल छः महीने यानी ढाई साल का था। आगे कहते हैं जब पिता का देहांत हुआ, मेरा बड़ा भाई जो था वो बाईस वर्ष का रहा होगा, उसका विवाह हो चुका था, मेरी भाभी घर पर थी, मंझला भाई सोलह सत्रह साल का रहा होगा, जो पिता मरण के कुछ ही दिन के अंदर बड़े भाई और भाभी से लड़कर घर से अयोध्या भाग गया और साधु बनकर रामलीला मंडली में अभिनय करने लगा, तब मैं चार साल का था। जब बड़ा भाई चला गया तभी इनकी उम्र कितनी थी? तो चार साल। और ये मझला भाई कौन सा था? मझला भाई का क्या नाम है? कितने लोगों को पता है? नहीं पता है तो ध्यान रखिए, मझला भाई श्री चरण। मझले भाई का क्या नाम है? श्री चरण। श्री चरण, ध्यान रखिएगा, मैंने प्रारंभ में इन भाइयों के नाम बताया है आप लोगों को, श्री चरण। अब इसके बाद चुनार अध्याय में आते हैं, तो इस अध्याय में उग्र ने अपनी जन्मभूमि और राम की जन्मभूमि अयोध्या का विवरण दिया है और कहते हैं कि आज ये तो आज बड़े तीस मारखा बनते हैं पांडे बेचन शर्मा उग्र, दरअसल जोरू हैं राम के, मगर क्या होंगे, राम के तो असली जोरू कबीरदास थे और कबीरदास की पंक्ति का उल्लेख किया है कि बालम आओ हमारे गेहरे, तुम बिन दुखिया देह रे, सब कोई कहे तुम्हारी नारी मोय मोय होत संदेह रे, और एकमेव होए सेज न सो है तब लग कैसा नेह रे, है कोई ऐसा पर उपकारी प्रिय सो कहाँ सुनाए रे, अब तो बेहाल कबीर भये हैं बिन देखे जिया जाए रे, बालम आओ हमारे गेहरे। तो इस तरीके से पूरा जिक्र अयोध्या का भी किया गया है और चुनार का भी जिक्र पूरा इसमें किया गया है। अगला जो अध्याय दिया गया है, यानी कहाँ पर क्या महत्वपूर्ण है, बस उसी की चर्चा हम लोग यहाँ पर संक्षेप में करते चल रहे हैं। नागा भागवत दास जो अध्याय है उसकी बात करते हैं। कहते हैं कि यह सन 1910 ईस्वी है। जब इस अध्याय को की चर्चा कर रहे हैं तो कह रहे हैं सन 1910 ईस्वी है। और यह नगर कौन सा है? तो मांटगोमरी, जो कि पाकिस्तान के शहर मांटगोमरी से इसमें यह प्रारंभ किया गया है यह अध्याय। और कहते हैं यहाँ पर अयोध्या से रामलीला करने वाले कलाकार आए हैं और कुल कलाकारों की संख्या सैंतालीस थी। उन्होंने बताया कि यह वास्तव में नागा भागवत दास की जमात थी जो मांटगोमरी में लोग आए थे यहाँ पर रामलीला करने, उसी की चर्चा यहाँ पर की गई है। बाकी इसमें बहुत ज़्यादा कुछ महत्वपूर्ण नहीं है। राम मनोहर दास जो अध्याय दिया गया, इसमें दिल्ली के वायसराय लॉर्ड हार्डिंग पर बम फेंकने जाने का कांड भी संक्षेप में आया है। इनके भाई सियाराम दास अयोध्या के राम मनोहर दास की मंडली में हैं और उनके साथ मैंने भी कुछ शहरों का भ्रमण किया, इसका जिक्र राम मनोहर दास वाले अध्याय में किया गया है। और इसी में मिर्जा गालिब का शेर दिया गया है। ये भी पूछा जा सकता है कि मिर्जा गालिब का शेर किसमें है, तो ये है मुश्ताक और वह बेजार या इलाही माजरा क्या है, तो ये शेर कहा गया है मिर्जा गालिब का। फिर भानु प्रताप तिवारी अध्याय दिया गया।
भानु प्रताप तिवारी अध्याय ये बहुत ही महत्वपूर्ण अध्याय है, क्योंकि यहाँ प्रश्न ये पूछा जा सकता है कि गंगा के गर्भ में, गंगा गर्भ में खरगोश, गंगा गर्भ में खरगोश की जो कथा है वो किस अध्याय से लिया गया है या किस अध्याय में है? गंगा गर्भ में खरगोश, गंगा गर्भ में खरगोश। तो ध्यान रखिएगा, गंगा गर्भ में खरगोश की जो बात आई है वो भानु प्रताप तिवारी अध्याय से है। ऐसे यह भी पूछा था कि मौलवी लियाकत अली का जो उल्लेख है वो किस अध्याय में है, तो अभी आगे बताते हैं, सारी चीजें ध्यान रखिए। तो कहते हैं बचपन में मेरे मोहल्ले में दो हस्तियां ऐसी थी जिनका नाम कमोबेश, जिनका कमोबेश प्रभाव मुझ पर सारे जीवन रहा। उनमें से एक थे भानु प्रताप, उनमें से एक थे भानु प्रताप तिवारी। कहते हैं कि जब मैं सात साल का था तब भानु प्रताप तिवारी साठ साल के थे। यानी पाण्डेय बेचन शर्मा उग्र कहते हैं जब हम सात साल के थे तो भानु प्रसाद तिवारी साठ साल के थे। और दूसरे थे बच्चा महाराज जिनकी उम्र लगभग चालीस वर्ष के आसपास थी। इसी में कहा गया है, जब खरगोश की बात आती है थोड़ी कहानी आपको सुना देते हैं। कहते हैं कि वहीं पर एक अनपढ़ सिद्ध रहते थे, अनपढ़ सिद्ध थे जिनका नाम था, अनपढ़ थे लेकिन सिद्ध थे, सुदर्शन पांडे। सुदर्शन पांडे, ये भानु प्रसाद अध्याय में बात कर रहे हैं। सुदर्शन पांडे एक दिन स्नान संध्या के बाद घुटनों तक गंगा में खड़े होकर सूर्य को अधर दे रहे थे कि बीच धारा में तत्कालीन काशीराज का राज बजड़ा गुजरा। अमित तेजस्वी ब्राह्मण पर नजर पड़ते ही राजा ने जलयान चालकों को उधर ही चलने का इशारा कर दिया। तो राजा के पास कोई ऐसा भी था जो सिद्ध सुदर्शन पांडे से परिचित था, जानता था उनको। तो उसको जैसे देखा देखते ही बताया कि काशीराज को बताया कि वो तेजस्वी ब्राह्मण है, दुनिया की नजरों में महामूर्ख मगर भगवती का भारी साधक सिद्ध है ये सुदर्शन पांडे। तब सुदर्शन पांडे के निकट जब राजा पहुंचे, पूछा महाराज गंगा गर्भ में क्या क्या चीजें हो सकती हैं? तो सुदर्शन पांडे ने बताया कि महाराज गंगा गर्भ में चमत्कारी सुदर्शन ने बताया कि गंगा गर्भ में खरगोश का बच्चा होता है और क्या। तो कहते खरगोश का बच्चा गंगा के अंदर। तो राजा को लगा कि जैसे हमारा उपहास किया गया है। तो यही पूरी कहानी, यही पूरी कहानी बताया गया है।
फिर बाद में उसमें जाल डाला जाता है कि देखते हैं इसमें निकलता है कि नहीं निकलता है, खरगोश का बच्चा अगर सुदर्शन पांडे कहते हैं, तो ये पूरी कहानी इसमें है, तो इसी में बताया गया है। इसके बाद आगे है पंडित जगन्नाथ बच्चा महाराज अध्याय है। खैर बच्चा महाराज अध्याय हम बहुत ज़्यादा नहीं कर रहे हैं क्योंकि बच्चा महाराज में बहुत ज़्यादा कुछ नहीं है। यहाँ पर बच्चा महाराज अध्याय जो है वो छोड़ रहे हैं क्योंकि बच्चा महाराज अध्याय से कोई महत्वपूर्ण तथ्य ऐसा नहीं बन रहा है, इसलिए उसको छोड़ रहे हैं। सीधे आ रहे हैं हम लोग पंडित जगन्नाथ पांडे अध्याय। पंडित जगन्नाथ पांडे अध्याय की जब बात करते हैं तब इन्होंने कहा है कि जब मैं चौदह साल का हो गया, पांडे बेचन शर्मा उग्र कहते हैं जब मैं चौदह साल का हो गया था कि रामलीला मंडली से छुट्टी मन, मनाने बड़े भाई के संग चुनार आया, तो इसी बार अलीगढ़ में किसी बात पर महंत राम मनोहर दास और मेरे बड़े भाई में वाद विवाद हो गया और यही पूरी कहानी बताते हैं। फिर जगन्नाथ पांडे की जगन्नाथ पांडे का पूरा जिक्र यहाँ पर किया गया है, तभी जगन्नाथ पांडे के बारे में पूरा जिक्र किया गया है। और इसी बीच स्कूल की एक घटना बताते हैं मौलवी लियाकत अली की। कहते हैं मौलवी लियाकत अली नामक एक कठमुल्ला जी थे जो उर्दू, फारसी और अर्थमेटिक छः सात आठ कक्षा में पढ़ाया करते थे। उनके विचार उस समय की हवा के अनुसार हिंदू भावना विरोधी थे और कई बार कक्षाओं में पढ़ाते पढ़ाते कोई ऐसी बात बक जाते जिससे हिंदू विद्यार्थियों को मार्मिक चोट लगती थी। तो उनकी इन्हीं हरकतों से हिंदू विद्यार्थी खिन्न और क्रुद्ध होने पर भी विवश थे। तो ये पूरी की पूरी कहानी यहाँ पर बताई गई है। आगे के अध्यायों में आप देखेंगे कि इन्होंने अपने पांच गुरुओं की बात बताई। वो पांच गुरु कौन-कौन से हैं, ये भी प्रश्न पूछा जा सकता है कि पांच कितने गुरुओं की बात की गई, तो पांच, पांच गुरु काशीपति त्रिपाठी, लक्ष्मी पत्रिका के पत्र संपादक भगवान दीन, आज पत्रिका के संपादक बाबू राव, प्रभा पत्रिका के संपादक कृष्णदत्त और बाबू शिवप्रसाद गुप्त। तो इनका जिक्र किया गया है। जब लाला भगवान दीन की बात आती है, लाला भगवान दीन, तो लाला भगवान दीन अध्याय में, लाला भगवान दीन अध्याय में ही काशीपति की ओर से एक जो कवित्त रचा गया था उस कवित्त का भी जिक्र किया गया है, उस कवित्त का जिक्र किया गया है। इसके अलावा मर्यादा, अभ्युदय, प्रताप, इन पत्रिकाओं का जिक्र किया गया है। और इसी में 1921, 1922, 1923 की जो रचनाएं हैं जो प्रताप पत्रिका में छपी थी उनका जिक्र किया गया है। तीन कविताएं हैं। सुख का पता 1921 में, ये लाला भगवान दीन वाले अध्याय में लिखना चाहें तो लिख लें, सुख का पता, पहला लिखें, लाला भगवान दीन वाले अध्याय में पहला लिखें, सुख का पता 1921 में प्रकाशित 1921 में प्रताप पत्रिका में प्रकाशित कविता। दूसरा लिख लें, ज्ञान मंडल ज्ञान मंडल प्रताप पत्रिका में 1922 में प्रकाशित कविता। तीसरा लिखें, बर्फ और पर स्त्री, बर्फ और पर स्त्री, बर्फ और पर स्त्री प्रताप पत्रिका में 1923 में प्रकाशित कविता। लिख लिया आपने। अब इसके बाद बाबूराव विष्णुराव पराड़कर अध्याय की जब बात बात आती है तो इसमें इन्होंने खुद कहा है कि ऊटपटांग शीर्षक से वर्षों तक मैंने हास्य व्यंग्य के नोट्स आज में लिखा, लिखे थे अष्टावक्र उपनाम से। तो इन्होंने अष्टावक्र उपनाम से किस पत्रिका में ऊटपटांग शीर्षक से हास्य व्यंग लिखते थे? तो आज पत्रिका में, आज पत्रिका में। किस अध्याय में बताया? तो आज पत्रिका के संपादक बाबूराव विष्णुराव पराड़कर वाले अध्याय में बताया है। और इसी अध्याय में जिस तरीके से लाला भगवान दीन वाले अध्याय में आपने तीन कविताएँ देखी, ऐसे बाबूराव विष्णुराव पराड़कर में भी कई कविताएँ और व्यंग का जिक्र किया गया है। जैसे पहला नाम लिख लें, परतंत्र, परतंत्र 1920-21 की कविता, कामना 1920-21 की कविता, व्यंग ये भी 1920-21 की है, हास्य, हास्य, ये सब जो वो आज पत्रिका में लिखते थे उसी का जिक्र इन्होंने किया है। परतंत्र, कामना, व्यंग, हास्य, ये सब किस नाम से लिखते थे? तो अष्टावक्र उपनाम से लिखते थे। किस पत्रिका में? आज पत्रिका में। ये उन्होंने अपनी आत्मकथा में खुद कहा है, कहाँ कहा है, किस अध्याय में कहा है, ये सारी चीजें आपको इसीलिए बताते चल रहे हैं। बाकी बाबू शिव प्रसाद गुप्त अध्याय मिलेगा जो कि बहुत ज्यादा नहीं है, बहुत छोटा है। कमला प्रस-, कमलापति त्रिपाठी अध्याय की अगर बात करें तो वह भी बहुत छोटा है। ऐसे ही बनारस और कलकत्ता अध्याय में बनारस के गलियों, वहाँ के समाज, वहाँ के पंडितों, इन सब का जिक्र उसमें उन्होंने किया है। फिर जीवन संक्षेप में आए तो जीवन संक्षेप अध्याय में 1921 में जेल आने के बाद 1924 में आज पत्रिका में कहानी, एकांकी, कविताएँ लिखते थे। तेईस में महात्मा ईसा नाटक लिखा, भूत नामक हास्य पत्र लिख रहे मेरे संपादन में चालू हुआ। किसी अध्याय में इसी होगा, इसी अध्याय में अनूप शर्मा की घनाक्षरी का भी उल्लेख है। किसकी घनाक्षरी का उल्लेख है? तो अनूप शर्मा की घनाक्षरी। क्रांति की उषा से होगा रक्त भारतीय व्योम ताप भराते का तरण तमके ही गा, तो ये उन्होंने लिखा है। इसी अध्याय में उन्होंने जेल में क्या है शीर्षक कविता लिखा है, जो मैंने अभी प्रारंभ में आपको बताया था। बैरक है, बर्थ बेल बेड़ियाँ हैं, बावले हैं, ब्यूटीफुल बाल्टी की दाल बेमसाला है, है ना, तो ये इसी में है। अब इसके बाद में अंत में है असंबल गान। एक बार परीक्षा में पूछा भी गया है कि निम्न में से किस रचना के अंत में असंबल गान है, किसमें असंबल गान है? तो यहाँ पर अपनी खबर में असंबल गान है, अपनी खबर में असंबल गान है। ऐसे ही जब असंबल गान की बात आती है तो शायद एक बार किसी उपन्यास में, उपन्यास में भी पूछा गया था कि पलायन गीत किसमें है, पूछा गया था ना, पलायन गीत राग दरबारी में, पलायन गीत राग दरबारी में है, राग दरबारी में पलायन गीत ये भी पूछा गया है एक बार। ऐसे ही यहाँ पर अगर आत्मकथा की बात करें तो आत्मकथा में असंबल गान किसमें है, तो इस अपनी खबर में है। पाण्डेय बेचन शर्मा उग्र की जो अपनी खबर है इसमें है। और यह असंबल गान तीन पार्ट में है, फर्स्ट सेकंड थर्ड, तीन पार्ट में है। तीन पार्ट मतलब तीन शीर्षक है। पहला शीर्षक क्या है, तो इसमें उपदेशक, राही और परिचय, ये तीन शीर्षक है। राही का शीर्षक गीत 1928 का है। उपदेशक शीर्षक का जो गीत है वो ये है, तेरी कंथा के कोने में, तेरी कंथा के कोने में कुछ संबल या संशय है, अरे पथिक होने में तेरी कंथा में। यदि कुछ हो न ठहरता ना जा, कंथा अपनी भरता जाना, करम दिखा इन बाजारों में कुछ धरता कुछ हरता जाना, करता जा खिलवाड़ अमरता, पढ़ना स्वरता के टोने में तेरी कंथा के कोने में। दूर देश तुझको जाना है, पथ के ध्रुव दुख सुख पाना है, अरे गुनगुना इतना गाना, पढ़ना है आगे रोने में तेरी कंथा के कोने में। बीहड़ बाट हाट से आगे जा मत मुझका मत भय त्यागे, और गिर गहबर न निर्झर झर झर पत जाए पछताएगा अन्य अभागे, खो देगा अपने को पागल, होती हंसी यहाँ खोने में तेरी कंथा के कोने में। ऐसे राही गीत है इस असंबल गान में कि खो जाने, खो जाने ही का तो डर है, खो जाने ही का तो डर है, इसीलिए संबल संचय में संशय है, कुछ कोर कसर है, खो जाने दे, खो जाने का ही तो डर है।
तो ये राही शीर्षक है और परिचय शीर्षक है। परिचय शीर्षक, महाराज युवराज सरदार जरा जरदार जरदार जुआ खेलने के लिए जुड़े राज दरबार, सोनपुर राज्य की वसुंधरा थी रत्नमयी और थी खिलाड़ियों को कौड़ियों की दरकार, किंतु उसे देश के वराटिका मिली ना एक। तो ये पूरा आपने देखा अपनी खबर। इसमें जितनी भी चीज़ें महत्वपूर्ण थी, एक एक पॉइंट मैंने आधे घंटे में बता दिया, तो आपको पूरी किताब पढ़ने की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं है। इस पर आधारित जो प्रश्न है वो रात के लाइव कक्षा में आप लोगों को करा देंगे। बाकी अगर आप नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को शेयर कर दीजिए। अगर आप भी चाहते हैं कि लगभग नवंबर में परीक्षा होगी यूपी हायर की, आप भी चाहते हैं कि प्रतिदिन आपको इसी तरीके से वीडियो लेक्चर मिले, पीडीएफ मिले, प्रैक्टिस सेट मिले, लाइव कक्षा मिले, तो आप भी अगर पेड बैच ज्वाइन करना चाहते हैं तो शुल्क और सारी जानकारी आप इस नंबर पर व्हाट्सएप कर कर ले सकते हैं। बाकी इसी पर आधारित रात में लाइव कक्षा में महत्वपूर्ण प्रश्नों की बात हम लोग करेंगे। कैसा लगा वीडियो जरूर अपनी प्रतिक्रिया व्यक्त कीजिएगा आप लोग।